कौशांबी पुलिस की बली लापरवाही आई सामने कि शोर के अफरण की सूचना पर नहीं हुई कोई कारेवाई क्या पुलिस कर रही है बड़ी अनुहूनी का इंतजा यूपी के कौशांबी जिले से अफरण जैसे जगन अपराद जैसे बड़े मामलों में बड़ी लापरवाही सामने आई है बीते बुधवारे कि शोर का दिंदा हरे अफरण कर लिया गया हरत अंगेश बात तो यह है कि नाम जद तहरीर देने के बावजूत पुलिस ने कारिवाई के नाम पर अभी तक नतीजा धांक के तीन पात साबिक हो रहा है वही परिजनों को अब किसी अन्होनी का डर सताने लगा है कि लेकिन कौसांपी जिले की बेरहम पुलिस हाथ पर हाथ धरे बैठी है वही आज किशोर की मा ने आज खात्या की आश्रंका जताते हुए घटना की शिगायत स्पी से की है दरसल पूरा मामला मंजनपूर थानाचीतर के असकरनपूर मंग रोहनी गाउं का है जहां कि लक्षमी देवी पतनी नत्थू लाल ग्रही है उसका आरोप है कि बुद्वार दोपहर उसका बेटा आनंद गाउं की ही प्राइमरी स्कूल के पास खड़ा था तभी पडोसी दो दबांग युवा काय और जबरन आनंद को अपनी बाइक पर बैठा लिया इसके बाद उसे गायब कर दिया उधर आनंद काफी देर तक घर नहीं लोड़ा तो परिजन पर पैच तो परिजन परिशान हो उठे होजबिन के दोरान उन्हें आनंद के अपरण होने की जानकारी हुई पेडिता की माने तो बेटे की अगवा की ये जानी की तहरीर उसने वुद्वार पुलिस को दे दी थी लेकिन पुलिस ने कारिवाई के नाम पर कुछ भी नहीं किया उल्टा पुछताज के बहाने पेडित परिवार के सदस्यों को ही घंडो कुटवाली में बैठाय रखा पेडित मा का कहना है कि अपरण करताओं ने उसके बेटी की हत्या करके संभवता लाश गायाप कर दी है एसपी अभिरंदन ने नगर कुटवाल को जाच कर तुरित कारिवाई करने का निर्देश दिया है फिलहाल पुलिस की मंजण पूर पुलिस की लचर कारेशेली से ग्रामिरों में तरह तरह की चर्चाएं आम हैं जिसका नतीजा यह है कि जले में अपराद दिन प्रति दिन बढ़ रहे हैं के लिए कोशांबी से मुहमद नाविद की रिपूर्ट